हैलो दोस्तों स्वागत है आपको हमारी यूट्यूब चैनल अपना सपना में दोस्तों मैं हमेशा की तरह उपस्तित हूँ आपके सपनों का हल लेके लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप हमारी YouTube चैनल अपना सपना में नए हैं तो हमारी YouTube चैनल अपना सपना को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेज कर दें ताकि आपको आने वाले सपनों का मतलब पता चल सके तो दोस्तों आज हम सपने के विचे में बात करेंगे कि अगर आप अपने सपने में किसी अन में वैक्ती को किसी दूसरे वैक्ती को अपने सपने में ठाना खाते भी देखते हैं तो यह सपना आपके आने वाले जिवन में क्या परभाव डालेगा दोस्तों सोने के बाद हम कई परकार के सपने देखते हैं कुछ ऐसे भी सपने देखते हैं, जिने देखने के बाद हम डर जाते हैं, और सुबह उठने के बाद उस सपने के बारे में व्याख्या करते हैं, या उस सपने के बारे में सोचते हैं, कि आखिर जो सपने हमें आते हैं, क्यूं आते हैं, और इन सपनों का क्या मतलब होता हैं. तो दोश्टों सपने को लेकर स्वपन बिग्ञान का मानना है कि जो भी सपने हम रात को सोने के बाद देखते हैं वे सपने हमारी भूत काल की घटी घटनाए एंग भवी से में होने वाली घटनाए को स्वपन फल के द्वारा दरसाती है कुछ सपने हमें सूप संकेत देती है वहीं कुछ सपने हमें असूप संकेत देती है और ऐसा ही माना गया है सपने में किसी अन्य वैक्ति को अपने सपने में खाना खाते हुए देखना दोस्तों सपने में किसी दूसरे वैक्ति को खाना खाते हुए देखना या एक अच्छा और असुब दोनों से उत्व मानगिया है अगर आप सपने हैं किसी एक क्योंकर संस्वेक्ज सपने है कि इ देखने कहते हैं यो स्वास्त माना जाता है कि आने वाले समय में आपका जो सुधारवा स्वास्तलाब होगा और धार्मीक जो योग बनती है धार्मी कार्यों में आपकी योग बनेंगे ऐसी सूचक माने जाती है अपने सपने में धेल सारे लोगों को खाना खाते वे देखते हैं तो कुल मिला कि दोस्तों किसी अन व्यक्ति को अपने सपने में खाना खाते वे देखते हैं तो यह एक अच्छा और असूप दोनों ही माना जाती है तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी धन्यवाद दोस्तों